नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 21 मार्च सोमवार दोपहर सवा तीन बजे राजस्थान जोधपुर बीकानेर की बड़ी खबरें। केरल उच्च न्यायालय ने एर्नाकुलम में लुलु इंटरनेशनल शॉपिंग मॉल द्वारा पार्किंग शुल्क वसूले जाने पर रोक लगाने के लिए कोई भी अंतरिम आदेश पारित करने से सोमवार को इनकार कर दिया, लेकिन साथ ही दोहराया कि ऐसा करना उनके स्वयं के जोखिम पर होगा। उच्च न्यायालय ने कहा कि अगर अंत में ये आदेश पारित किया जाता है कि मॉल के पास पार्किंग शुल्क वसूलने की कोई अनुमति नहीं है तो उसे प्रत्येक व्यक्ति को वसूली गई राशि वापस करनी होगी। न्यायमूर्ति पीवी कुन्ही कृष्णन ने दो याचिकाओं की सुनवाई के दौरान ये टिप्पणी की। पंचायती राज के जनप्रतिनिधियों ने अपनी लंबित मांगों को लेकर आंदोलन का बिगुल बजा दिया है और क्षेत्र के पंच सरपंच 22 मार्च को यानी कि कल राजस्थान विधानसभा का घेराव करेंगे। इसको लेकर अजमेर जिले की सरवाड़ पंचायत समिति के सरपंचों की बैठक हुई। इसमें घेराव की रणनीति को लेकर चर्चा की गई और अधिक से अधिक पंचायती राज जनप्रतिनिधियों के जयपुर कूच करने की रणनीति बनाई गई। टांटोटी सरपंच ओम प्रकाश डूंगरवाल ने बताया कि 2021 से सरपंच अपनी मांगों को लेकर आंदोलनरत हैं और सरपंच संघ के साथ सरकार ने बार बार लिखित समझौता और वार्ता की, लेकिन आदेश जारी नहीं किए गए, जिसके चलते सरपंचों में भारी निराशा और गुस्सा है। केंद्रीय कृषि राज्य मंत्री कैलाश चौधरी आज एक दिवसीय जैसलमेर दौरे पर रहे। मंत्री ने मोहनगढ़ के नहरी क्षेत्र में एक दिवसीय किसान मेले का फीता काट के उद्घाटन कर मेला का उद्घाटन किया। इस दौरान मंत्री के साथ पूर्व विधायक छोटू सिंह भाटी और जिला प्रमुख प्रताप सिंह के साथ ही जनप्रतिनिधियों ने हिस्सा लिया। मंत्री कैलाश चौधरी ने मेले में लगी स्टॉलों और किसानों को जानकारी देने वाली प्रदर्शनियों का जायजा लिया। राजस्थान में एक युवक को एमबीबीएस में एडमिशन दिलाने का झांसा देकर 28 लाख रुपए हड़पकर धोखाधड़ी करने का मामला सामने आया है। पीड़ित मां ने जवाहर सर्किल थाने में रिपोर्ट दर्ज कराई है। पुलिस ने रविवार शाम एफआईआर दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। जवाहर सर्किल की सिद्धार्थ कॉलोनी में रहने वाली शैलजा झा ने रिपोर्ट दर्ज कराई है। रिपोर्ट में बताया है कि बैंक में काम करने के दौरान साल 2019 में उसके पति मनोज झा की मुलाकात सुधीर से हुई थी। सालाना करीब 80 करोड़ का राजस्व आय देने वाले सावर सहायक खनिज अभियंता कार्यालय को आठ साल बाद भी राज्य सरकार की ओर से खुद का भवन बनाने के लिए जमीन का आवंटन नहीं किया गया है। इसके चलते विस्थापित कॉलोनी की खाली पड़ी जर्जर सरकारी स्कूल की बिल्डिंग में कार्यालय को बिना सुविधाओं के चलाना पड़ रहा है। हालत यह है कि बारिश के दिनों में छत से पानी टपकता रहता है और नीचे सरकारी रिकॉर्ड भीगता रहता है। कर्मचारी खुले में टॉयलेट करते हैं। राजस्थान में भले ही दो दिन से तापमान में गिरावट हुई हो, लेकिन गर्मी के तेवर अभी भी तेज बने हुए हैं। अजमेर, नागौर, बांसवाड़ा, बाड़मेर समेत कई शहरों में पिछले दो दिन में अधिकतम तापमान में तीन डिग्री सेल्सियस तक की कमी आई है। मौसम विभाग की भविष्यवाणी अब लोगों के लिए परेशानी साबित हो रही है। मौसम विभाग की भविष्यवाणी अब लोगों के लिए परेशानी भरी है। विभाग ने आज से अगले दो तीन दिन राज्य में गर्म हवाएं चलने की आशंका जताई है।
राजस्थान लोक सेवा आयोग की ओर से आरएएस मुख्य परीक्षा 2021 के दूसरे दिन भी सुबह की पारी में करीब 90 फीसदी परीक्षार्थी ही परीक्षा देने आए। आज पहली पारी की परीक्षा सुबह 9 से दोपहर 12 बजे तक हुई। जोधपुर में परीक्षा केंद्रों पर अभ्यर्थियों को सख्त तलाशी के बाद ही प्रवेश दिया गया। परीक्षा केंद्रों पर पुलिस और आरपीएससी की ओर से बनाई गई टीम ने अभ्यर्थियों को मेटल डिटेक्टर से तलाशा और उनके प्रवेश पत्र पर उपलब्ध जानकारी से अभ्यर्थी को मिलान कर ही प्रवेश दिया। बीकानेर में करीब सवा महीने चलने वाले गणगौर पूजन उत्सव का आगाज हो गया है। अच्छे वर और घर की कामना को लेकर बालिकाओं ने बाला गणगौर पूजन उत्सव शुरू किया। घर घर में बालिकाएं मिट्टी से बने पालसिए में अबीर गुलाल से गणगौर का पूजन कर पारंपरिक गणगौरी गीतों का गायन कर रही हैं। पूजन उत्सव के दौरान बासा देने, दांतिनया और घुड़ला घुमाने की परंपराएं भी हो रही है। पूजन उत्सव की पूर्णाहुति पर गवर पुगाने की रस्म होगी। विभिन्न दुकानों पर गणगौर, ईसर और भाया की प्रतिमाओं की बिक्री भी शुरू हो गई है। जोधपुर के सरदारपुरा क्षेत्र में एक तेज रफ्तार कार ने एक युवक को टक्कर मार दी। हादसे में युवक गंभीर रूप से घायल हो गया। वहीं कार का अगला हिस्सा पूरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गया। कार के एयरबैग खुलने से इसे चला रही एक युवती बच गई। हादसा होते ही वह वहां से भाग निकली। फिलहाल पुलिस ने इस हादसे में अज्ञात ड्राइवर के खिलाफ मामला दर्ज किया है। तेरापंथ धर्म संघ के इतिहास में साध्वी प्रमुखा कनक प्रभा का नाम सदैव स्वर्णिम अक्षरों से अंकित रहेगा। 19 वर्ष की आयु में दीक्षा लेने वाली साध्वी प्रमुखा कनक प्रभा को तेरापंथ धर्म संघ के तीन तीन आचार्यों का सानिध्य और मार्गदर्शन मिला। आचार्य तुलसी से दीक्षा प्राप्त करने वाली साध्वी प्रमुखा कनक प्रभा को आचार्य महाप्रज्ञ और वर्तमान आचार्य महाश्रमण का सानिध्य मिला। सत्रह मार्च को साध्वी प्रमुखा कनक प्रभा का इक्यासीवें साल में महाप्रयाण हो गया। साहित्यिक संस्था साहित्य संगम की ओर से सेठ रघुनाथ दास परिहार धर्मशाला के सभागार में मासिक काव्य गोष्ठी का आयोजन किया गया। गोष्ठी में कवियों ने जीवन के विविध आयामों के साथ ही फाल्गुनी रंग से सराबोर रचनाएं प्रस्तुत की। वरिष्ठ साहित्य प्रेमी विजेंद्र सिंह परिहार की अध्यक्षता में आयोजित गोष्ठी का आगाज गीतकार दिनेश सिंदल ने साहित्य संगम के संस्थापक स्मृति शेष मदन मोहन परिहार के होली के मुक्तक प्रस्तुत कर किए। बीकानेर के दिग्गज नेता रामेश्वर डूडी ने Rajasthan state agro development board अध्यक्ष बनने के साथ ही सक्रियता बढ़ा दी है। डूडी न सिर्फ अपने विधानसभा क्षेत्र में सक्रिय हो गए हैं, बल्कि जिले के अन्य विधानसभा क्षेत्रों में सक्रिय नजर आ रहे हैं। श्री डूंगरगढ़ के लिखमी देसर दिखनादा गांव में डूडी के किसान चौपाल संवाद कार्यक्रम को अब राजनीति से जोड़कर देखा जा रहा है। यहाँ डूडी का जबरदस्त स्वागत हुआ, किसानों के साथ घंटों चर्चा भी की। तेरापंथी सभा जोधपुर व सरदारपुरा के तत्वाधान में ओसवाल कम्युनिटी हॉल में साध्वी प्रमुखा कनक प्रभा की स्मृति सभा आयोजित की गई। महिला मंडल द्वारा मंगलाचरण से कार्यक्रम की शुरुआत हुई। साध्वी सत्यप्रभा और कमल प्रभा ने कहा कि स्मृति उनकी होती है जिनकी विस्मृति होती है। उनका व्यक्तित्व विलक्षण व अलौकिक था। साध्वी कुंथुश्री और सत्यवती ने कनक प्रभा को अमूल्य निधि, संयम, साधना, सहिष्णुता और वात्सल्य की प्रतिमूर्ति बताया।
काफी समय बाद किसानों को उनकी मेहनत का पूरा फल मिल रहा है। कृषि जिंसों में सामान्य तेजी के कारण 24 जिंसों की कीमत एमएसपी से ऊपर चल रही है, जिनके लिए केंद्र न्यूनतम समर्थन मूल्य की घोषणा करता है। कीमत में उछाल के लिहाज से ये स्थिति लंबे वक्त बाद नजर आ रही है। हालांकि इस तेजी के माहौल में कुछ दलहन के भाव कमजोर बने हुए हैं। फसलों के दाम में आई इस उछाल से विशेष तौर पर ऐसे किसानों को खुशी मिली है जिनके पास अभी भी पिछली खरीफ फसल का भंडार है या फिर रबी की फसल की कटाई कर रहे हैं। उदयपुर के पैसिफिक विश्वविद्यालय की मेजबानी में आयोजित राज्य स्तरीय मूट कोर्ट प्रतियोगिता में सर प्रताप विधि महाविद्यालय की टीम ने प्रथम स्थान हासिल किया। महाविद्यालय के प्राचार्य डॉक्टर शंभू सिंह राठौर ने बताया कि राज्य स्तरीय मूट कोर्ट प्रतियोगिता में सर प्रताप विधि महाविद्यालय के विद्यार्थी चंद्रिका भाटी, नेहा दाधीच एवं निखिल बोथरा की टीम ने सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन किया और अव्वल रही। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
SBT News के और भी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।